filmy talk के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। बात करें आज की सबसे बड़ी खबर की तो जैसा कि आपको पता है आज सात सितंबर दो हज़ार तेईस को shahrukh khan की much awaited film Jawan cinema घरों में देखने को मिल रही है। तो बात करें कैसी है जवान,
कोई नाम है?
तो अगर आपको एक ऐसी फिल्म जिसमें मांस मसाला हो, भरपूर एक्शन सीन हो, स्लो मोशन से भरे एंट्री सीन और उसके साथ सुनाई देने वाला धमाकेदार बी जी एम, ऐसी फिल्म देखना पसंद है तो आप shahrukh khan की इस फिल्म को देख सकते हैं। बात करें इस फिल्म की कहानी की तो इस फिल्म में हमें एक ऐसे आदमी की कहानी देखने को मिलती है जिसके पास्ट में कुछ हुआ है और उसने किसी से वादा किया है जो उसे पूरा करना है। ये सब हमें इस फिल्म में देखने को मिलेगा। आपको बता दें डायरेक्टर एटली के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म को आप अपनी पूरी फैमिली के साथ देख सकते हैं। तो आप क्या कहना चाहेंगे shahrukh khan और उनकी इस फिल्म के बारे में?
बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बात कर।
mammootty की मच अवेटेड फिल्म bramayugam से उनके फर्स्ट लुक पोस्टर को रिलीज किया गया है। आप यहां पर इन पोस्टरों को देख सकते हैं। इस फर्स्ट लुक पोस्टर में हमें mammootty का खतरनाक लुक देखने को मिल रहा है। bramayugam एक हॉरर थ्रिलर फिल्म होने वाली है जिसे डायरेक्टर राहुल सदाशिवन डायरेक्ट कर रहे हैं और डायरेक्टर राहुल सदाशिवन ने ही bramayugam की कहानी को लिखा है। अभी तक इस फिल्म की रिलीज डेट को अनाउंस नहीं किया गया है, पर मेकर्स ने कंफर्म किया है कि mammootty की ये फिल्म एक पैन भारत फिल्म होने वाली है जो हमें मलयालम के साथ हिंदी, तेलुगु, तमिल और कन्नड़ भाषा में देखने को मिलेगी। तो आपको mammootty का ये फर्स्ट लुक पोस्टर कैसा लगा हमें कमेंट में बताएं। akshay kumar की much awaited film Mission Raniganj के टीजर को रिलीज किया गया है। akshay kumar की ये फिल्म एक सर्वाइवल थ्रिलर फिल्म होने वाली है जिसे डायरेक्टर टीनू सुरेश देसाई ने डायरेक्ट किया है और वहीं इस फिल्म में हमें akshay kumar के साथ परिणीति चोपड़ा और रवि किशन लीड रोल में देखने को मिलेंगे। और वहीं बात करें इस फिल्म की कहानी की तो इस फिल्म की कहानी एक सच्ची घटना पर आधारित होने वाली है जिसमें हमें real life hero Jaswant Singh Gill की कहानी देखने को मिलेगी जिन्होंने रानीगंज के कोल माइन में बाढ़ में फंसे मजदूरों को बचाया था। और वहीं बात करें इस टीजर की तो टीजर काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है और वहीं टीजर के लास्ट में जब akshay kumar पानी से बाहर आते हैं ये सीन देखकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आपको बता दें akshay kumar की ये फिल्म हमें छह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को देखने को मिलेगी। तो आप क्या कहना चाहेंगे mission raniganj के टीजर के बारे में?
नीचे अगर एक भी जिंदगी सांस ले रही है तो वो हमारे इंतजार में।
pawan kalyan की much awaited film Ustaad Bhagat Singh से एक अपडेट है। आपको बता दें ustaad bhagat singh के मेकर्स ने ये पोस्ट डालते हुए बताया है कि आज से पावर स्टार pawan kalyan ने इस फिल्म की शूटिंग को फिर से ज्वाइन कर लिया है और इस फिल्म के मेकर्स आज से ही एक खतरनाक एक्शन सीक्वेंस को शूट करने वाले हैं जिसमें हमें पावर स्टार pawan kalyan कुछ खतरनाक एक्शन करते हुए दिखाई देंगे। pawan kalyan की ये फिल्म एक एक्शन एंटरटेनर फिल्म होने वाली है जिसे डायरेक्टर हरीश शंकर डायरेक्ट कर रहे हैं और वहीं इस फिल्म में हमें pawan kalyan के साथ श्रीलीला और साक्षी वैद्य लीड रोल में देखने को मिलेंगी। और वहीं विकिपीडिया के अनुसार pawan kalyan की यह फिल्म दो हज़ार सोलह में आई एटली के डायरेक्शन में बनी तमिल फिल्म थेरी की ऑफिशियल रीमेक है। तो आप क्या कहना चाहेंगे pawan kalyan और उनकी इस फिल्म के बारे में? dhanush की मच अवेटेड फिल्म tere ishq mein से एक अपडेट है। आपको बता दें अपडेट ये है कि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो कहा जा रहा है कि dhanush की इस फिल्म में हमें dhanush के अपोजिट kiara advani देखने को मिलेंगी। ऑफिशियल तो नहीं है तो देखना होगा कि इस खबर पर मेकर्स द्वारा ऑफिशियल कंफर्मेशन कब तक आती है। Dhanush की ये फिल्म एक रोमांटिक एंटरटेनर फिल्म होने वाली है जिसे director Anand L Rai direct करने वाले हैं। और वहीं इस फिल्म का बैकड्रॉप इंडियन एयरफोर्स के ऊपर बेस होने वाला है। और वहीं कहा जा रहा है कि मेकर्स इस फिल्म की शूटिंग नवंबर दो हज़ार तेईस से उत्तर प्रदेश में करने वाले हैं और ये फिल्म हमें दो हज़ार चौबीस में देखने को मिलेगी। तो आप क्या कहना चाहेंगे Dhanush और उनकी आने वाली इस फिल्म के बारे में?
पिछली बार तो कुंदन था, पर इस बार शंकर को कैसे रोकोगे?
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।